इस तारीशी जन्से पर मैं ये कहने में हक बजाने मूँ उकाड़ा के लोगों तुमने पुरानी तर्स की स्यासत को उकाड़ दिया और उकाड़ा में तरीके इंसास के छंड़े को गाड़ दिया है साथियों आज से दो दिन पहले एक बहुत बड़ी जमात जो हुआ करती थी उनकी गयाजत में गुलतान में मैंफिल सजाई और कहां कि हम बादा करने आये हैं कि हम अलाम के हकूप की जंग रएंगे आज अलाम केहती है हमारे खकूप की जंग तुम रखोगे जिन से हम तंग है उनके संग हम जंग कैसे रख सकते हैं जिन्होंने पाकिस्तान को लूटा जिन्होंने नाकिस्ट हुकमानी से पाकिस्तान के इदारों का खुर्या पकारा वो आज कहते हैं खराप के हकूप की आवास बुन करेंगे हर्गेस नहीं हर्गेस नहीं यह मुंकिन नहीं है मेरे सापशियों हमें फैस्ता करना है उकराणा के लोगो तुमने फैस्ता करना है कि क्या तुम आवां के हकूप की टंग लगने के लिए इमरान के संग निकलोंगे उगारा के लोगों मैं फिर सवाल करता हूँ जंग है किसांग की जंग है मजदूर की जंग है उस जंग को लगने के लिए इम्राइम के संग निकलोगे क्या दूसरी बात लगाश शरीष सहाब लंदन से बारा होते है मैं पाकिस्तां जाकर एक तहीं चलाओंगा कि एक च्छाएंगे ऑखूमत अप की मरकस में हकूमत आप की पंजाब मैं हकूमत आपकी परशस्थान आप की अजात कश्मीर में हकूमत आपकी कि कि पर्तिस्तान में हकूमत आपकी किस के खिलाब चलाना चाहते हैं आप तहीं चलाना चाहते हैं लगता ये है लगता ये है कि जो इम्रान के हक में फैस का आया है वो असानी से खजन नहीं हो रहा वो आज इदारों पर हम्ला करना चाहते हैं मैं कहता हूँ इदारों पर नहीं तर हकीकत वो पाकिस्तान के जमूरी मिजाम पर हम्ला करना चाहते हैं क्योंकि वो समझते हैं कि अगर जमूरियत पर हम्ला होगा तो हम शहाज़त करे बादा ओएंगे और मजलूमियत की कैसियत लेकर हम अबान के सामने निकलेंगे में दोस्तों उकारा पंचाब का मुंसरे जिरा है उकारा जराब का दिर है मैं उकारा के लोगों से पूछता हूँ क्यों आज हगुक की चंग लंडे की बाप करते है जबाब की 208 से लेकर 2013 तक पंचाब में पीपी और नूम की मखरूब हगुमत थी उकारा के मुझाहीन पर जब जुब हो रहा था जंग लंडे तुमाए थे जब उकारा के किसानों और दिबालपोर के किसानों तो उनके आयू की कीमत नहीं मिल रही थी और उन्हें अपनी फस्द को जमीन में धवारा पड़ा क्या तुम उनकी जंग लंडे आए थे जब गंदों की फस्द कटी और काशकार को बार्दाना नहीं मिल रहा था और सरकारी मिर्ष नहीं मिल रहा था क्या तुम उनकी जंग ले आए थे और आज पंजाब अकूमत कहती है कि एक सो अस्दीर पर मन गंदे के काशकार को दिया जाएगा मिल वाले करने के काशकार कर रहे हैं 140 उर्पर दे रहे हैं ती मन क्या सिंद्ध और पंजाब की रकोमत सिंद्ध और पंजाब के काशकारों के लिए जंग लग रही है नहीं लग रही तो मेरे दोस्तों मेरे साथियों ये आज आपने फैसला करना है कि आपने मुस्तखबर की सफबंदी किसके साथ करनी है मैं दो मिनिट में आज के पाकिस्तान का खागा आपके सामने पेश करता चाहता हूँ और उसके साथ साथ तरीके इंसाफ कर दोस्पदेन है और हमारा क्यों इंडर है वो आपकी खित्मत भी रखना चाहूंगा साथियों आज पाकिस्तान का बच्चा तालीम का ख्राइश कुंद है क्या पाकिस्तान के पेश्टर स्कूलों में मैयारी तालीम का ख्राइब है यह मैं सवार उठार हूँ मुझे जनाब चाहिए और आपके जनाब से हमने मुस्तक्बिल की मज़ूबंदी करनी है क्या आपके बच्चों की आपको तालीम की जरूरत है क्या मैयारी तालीम मिल रही है क्या आज के पाकिस्तान में नौजवानों को रोज़कार की जरूरत है क्या आज मुल्क में सर्भाया कारी हो रही है क्या नौजवान को रोज़कार कस्क्राब हो आज पाकिस्तान के किसान को अपनी मेनद का सही मुनासिब मार्जा चाहिए क्या किसान को उसकी मेनद का मौार्जा मिल रहा है आज पाकिस्तान का मजदूर और मेनद का श्टबका इस तफसाल से नजाद चाहता है जा पाक्स्तान के मुझदूरों को कानून के मताबब जो सोशल सी बेनिफिट्स और राइट्स मिलने हैं वह उनको मिलरे हैं आज पाक्स्तान की खवातिन अपने हकूछ की घुडतकाटी है जो हकूछ आइए n पाक्स्तान और शईयत ने इनको दिये है क्या पाकिस्तान की खावातीन को वो खकूप मिल रहे हैं क्या आज उनकी चादर और चार दिवारी महफूज है आज पाकिस्तान के उलबा मुदालबा करते हैं कि कामू से निसालत के कानून को क्यों छेला गया अज पाकिस्तान का सिपाही पाकिस्तान का अफसर पाकिस्तान के दिफाय के लिए एक हें विपाह के लिए अपनी चानों कान। पेश कर रहा है और अजब जई साथ फाटा को मुतनाजा इलाका करार दे रहे हैं क्या ऐसे ब्यादाब की दरूरत है और मेरे दोस्तों मैं एक और स्वाग करना चाहता हूँ मदलूम पाकिस्तान का मदलूम तब का इंसाफ चाहता है क्या पाकिस्तान के गरीब और मदलूम को इंसाफ मिल रहा है क्या कौम को एक ऐसा लीडर चाहिए कौम को ऐसा लीडर चाहिए जो कौम के वफादात का तहफ़ कर सके क्या पाकिस्तान की पुरानी चुबातों के पास ऐसी क्याज़त है नहीं है तो कौम को लीडर चाहिए सुदागर नहीं चाहिए उकाला के लगों आओ मिलकर इस पाकिस्तान के नक्षे को इस नज़ियाती नक्षे को इस फर्चते को इस सोच को तदीद करें और बनाए निया पाकिस्तान उसमाए पाकिस्तान के लिए क्या तरीक इंसाफ के संच लोगे जो तरीक इंसाफ के संच लोगे वो पर्चन बुलत कर दे तरीक इंसाफ का तरीक इंसाफ के संच लोगे क्या आप इम्रान के साथ जदो जहत करने के लिए उकाला के लोगों तयार हो तयार हो तो फिर आओ मिलकर नारा लगा दे कौन बचाएगा पाकिस्तान और पाकिस्तान और पाकिस्तान पंजाब का उस्यासी शवर रखने वारा दिना है जब उकाना फ्रेस्तान कर ले तो उकाना के स्यासी फ्रेस्तानों की हावा उकाना तक महदूत नहीं रहती उसकी घटाएं और उसकी हावा की फिजाएं पाक पत्र साहिवार और कसूर को भी अपनी लपेट में ले लेती है कि आज मैं उकाना से एक नई अबामी लहर की तवक्तों करके जा सकता हूँ शुक्रिया उकाना आपने हमारी होस्ता व्जाई की और सबिक किया कि उकाना कल भी जिन्दा था उकाना आज भी जिन्दा है